jee main 2023 का जो बच्चे एग्जामिनेशन दे चुके हैं, जिनका एग्जाम अभी होने वाला है, तो फ़र्स्ट अटेम्प्ट के लिए क्या एक्सपेक्टेड मार्क्स पे क्या Percentile बन सकता है, ये डिटेल में डिस्कस करूंगा। और ईच शिफ्ट का डिटेल में एनालिसिस भी करूंगा कि आपका जो पेपर हुआ है एंड जो पेपर हर शिफ्ट में आया हुआ है, कौन सा हार्डेस्ट शिफ्ट था, हर चीज़ के बारे में डिटेल में डिस्कस करूंगा। एंड कैटेगरी वाइज आपका क्या कट ऑफ जा सकता है, ये भी डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। जितने बच्चे नए हैं यार, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको यहाँ टिल काउंसलिंग हर चीज़ टाइमली मिलता रहेगा। तो चलिए बात करने वाला हूँ, अगर आपका एग्जाम 24 जनवरी शिफ्ट वन में हुआ है तो 180 नंबर के अराउंड आपका 99 Percentile बन जाएगा। सिमिलर 24 जनवरी शिफ्ट टू में भी ये आने वाला है। एंड 25 जनवरी शिफ्ट वन शिफ्ट टू में भी आपका 178, 175 पे रिस्पेक्टिवली बनने के पूरे चांसेस बन रहे हैं। अब कुछ के मन में डाउट होगा भैया ये 165, 170 पे क्यों बन रहा है, कम पे क्यों बन रहा है, तो ये आपका सबसे हार्डेस्ट शिफ्ट था टिल now. And ये भी अपना शिफ्ट अच्छा आया हुआ था। सिमिलर जो आपका 30 का पेपर आया हुआ था वो भी आपका सिमिलर 29 तारीख के पैटर्न पे आया हुआ है, मॉडरेट पेपर आया था, मतलब 24 और 25 से थोड़ा सा आसान आया हुआ था। एंड जिनका एग्जाम फर्स्ट फरवरी में था, तो किसी को परेशान नहीं होना है, इन वाले बच्चों का आपका कम नंबर पे अच्छे Percentile बनने के चांसेस है, ठीक है। एंड जैसे जैसे आप नीचे आते हो, आप देख रहे हो यहाँ पे 124 से बना होगा, यहाँ पे 125 से बना होगा, तो ये डिपेंड करता है, आप समझ रहे हो कैसे कि यहाँ पे आपके रेंज में बच्चे ज्यादा होंगे, यहाँ रेंज में बच्चे कम होंगे, ये डिपेंड करता है। मतलब हमने ये पिछले साल टेन के प्लस बच्चों का गूगल फॉर्म भरवा के डेटा को कलेक्ट किया हुआ था, तो उसके अकॉर्डिंगली ये चीजें बनाई गई है। एग्जैक्टली हंड्रेड परसेंट सही बताना तो मुश्किल है, बट जैसे मैंने बच्चों से बातें की, जो पेपर देखा हुआ है उसके अकॉर्डिंगली हम बता रहे हैं। आप इसमें प्लस माइनस टेन नंबर कर सकते हो तो बिल्कुल Exact डाटा आ जाएगा, क्योंकि अगर आपका एग्जामिनेशन का जब रिजल्ट आएगा तो Exact तभी मालूम चलेगा, बट ये आपका एक्सपेक्टेशन है, इसके अकॉर्डिंगली आपका आराम से बन सकता है। तो अगर आप इतने नंबर आपके आ रहे हैं तो आपका सेफ जा रहा है। 98 के लिए आपका ये देख सकते हो 162 नंबर के आसपास, 97 के लिए देख सकते हो, सब मैंने दिखा दिया है आपको, ये आप देख सकते हो पूरा 93, 95 सब दिया हुआ है। एंड जिनका एग्जाम मैं बता रहा हूँ 30 जनवरी शिफ्ट वन एंड शिफ्ट टू का है, उनका भी आप अकॉर्डिंगली 29 तारीख के अकॉर्डिंगली आप रख सकते हो, क्योंकि अप्रॉक्स अप्रॉक्स पूरा पेपर सिमिलर आया हुआ था। अगर आप 2022 से बात करें तो मैथ मैथ 2022 से इजी आई होती, बट 24-25 से बात करें तो पेपर थोड़ा सा डिफिकल्ट था, क्योंकि इसमें कुछ सवाल कैलकुलेटिव थे। एंड इधर हम बात करें केमिस्ट्री वाले सेक्शन की, केमिस्ट्री बिल्कुल सिमिलर आ रही है मॉडरेट लेवल की, तो किसी को परेशान नहीं होना है। एंड साथ में काफी सारे बच्चे पूछते हैं कि भैया आगे हमारे 92 के आसपास बनता है, तो ये भी हम डिस्कस करने वाले हैं। बट जो बच्चे पूछते हैं कि भैया कट ऑफ क्या जाता है हमारा, कट ऑफ के लिए अगर आप जनरल कैटेगरी पे लाई करते हो तो अगर आपके 89 Percentile प्लस आते हैं, आप मान के चलिए 70 नंबर के ऊपर आपके आए हुए हैं, 70 प्लस मार्क्स, तो आप सेफ हो, आप जेईई एडवांस के लिए एलिजिबल। ऐसा नहीं कि आपको कॉलेज मिल जाएगा, आप जेई एडवांस के लिए एलिजिबल हो। साथ में अगर आप ओबीसी अब्लिक ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हैं तब आप 70 प्लस Percentile लाते हो तो आपको मिल जाएगा। कई बार 65 67 तक भी जाता है, बस 70 प्लस Percentile आपका सेफ रहेगा। तो इसके लिए नंबर की बात करो तो 45 50 प्लस मार्क्स लाते हो तो आपका बन जाएगा। इधर एससी वाले बच्चों के लिए 45 प्लस Percentile एंड एसटी वाले बच्चों का ऐसे ही 37 प्लस Percentile आता है। तो मान के लिए इसमें नंबर अगर आपके 25 प्लस आ रहे हैं या 30 प्लस आ रहे हैं तो कट ऑफ आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आगे डिस्कस करने वाला हूँ आपका 24 जनवरी शिफ्ट वन में 92 Percentile की बात करें तो 95 नंबर के आसपास, ऐसे ही 24 जनवरी शिफ्ट टू में 92 Percentile के 92 नंबर के आसपास, ऐसे 25 जनवरी शिफ्ट वन में 92 Percentile के लिए 100 नंबर के आसपास, 93 नंबर के आसपास, 89 नंबर के आसपास है, 95 नंबर के आसपास आपका उनतीस जनवरी शिफ्ट टू में। एंड ऐसे बात करें 30 का भी इसके अकॉर्डिंगली ही जाएगा, तो उसके लिए आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है। 30 के लिए खासकर, क्योंकि 30 का पेपर आपका उनतीस तरह के सिमिलर आया होता है, कोई बहुत टफ पेपर नहीं आया होता अगर आपने अच्छे से तैयारी की होगी। बात करूं कि पेपर जिनका आप मान के चलिए अगले शिफ्ट में होने वाला है, उनके लिए मैं आपको एक सजेशन देने वाला हूं। क्या सजेशन है मेरा, और जो अप्रैल में देंगे, आपको सारे सवाल नहीं कर रहे हैं, पहले आप इजी सवाल खोजिए। इजी मतलब मान के आपको 75 करना है, इसमें से आप 30 सवाल कीजिए, 30 सवाल आप सही करते हो तो आपको 120 नंबर पक्का है। और 30 में से आपके 15 सवाल आप केमिस्ट्री में कर सकते हो, 7 से 8 सवाल आप फिजिक्स में आराम से कर सकते हो, एंड 7 सवाल आप कर सकते हो मैथ में। लाइक मैथ में आपका हो गया मैथमेटिकल रीजनिंग हो गया, स्टैट्स हो गया, लिमिट्स हो गया। आप ऐसे चैप्टर खोज के निकालिए जो आपने अच्छे से पढ़ाई की हुई है। ऐसा नहीं हमें यार सब करना है, आपको सोचिए बच्चे कुछ कुछ कई बार होता है ना कि आप फंस जाते हैं, बहुत टफ सवाल करने लगते हैं। यार स्टार्टिंग में आप इजी सवाल करो, अगर आपका सिलेबस पूरा सिलेबस कंप्लीट नहीं है, इजी करोगे तो आपका ही फायदा है। पहले आप सारे इजी सवाल कर डालो, फिर मॉडरेट पे आओ, फिर टफ पे आओ, क्योंकि बाई चांस आप मान लो कहीं फंस जाते हो तो कई बार होता है कि मुझे प्रॉब्लम हो जाती है। लाइक आपका एसेंट्रिसिटी का सवाल आया हुआ है या कोई भी सवाल आया हुआ है, तो उससे आप ध्यान से अगर आप करोगे तो आपका सवाल पक्का होगा। तो इन चीजों को जरूर फोकस कीजिएगा। एंड ये जो मैंने दिखाया हुआ है इसके अकॉर्डिंगली जाने के पूरे पूरे चांसेस बन रहे हैं। जितने बच्चे नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, बाय बाय।